Hello friends, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में हम देखते हैं उत्तराखंड लेक्चरार के लिए कुछ इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस डिफरेंशिएशन टॉपिक से related. UP TGT PGT NVS KVS EMRS Chandigarh TGT PGT Chhattisgarh TGT PGT BPSC Jharkhand TGT PGT. आपका कोई सा भी टीजीटी पीजीटी एग्जाम हो जिसमें आपके डिफरेंशिएशन से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, उस एग्जाम के लिए ये जो लेक्चर है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, इसको इस वीडियो में हम लोग इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस करेंगे। आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो और टेलीग्राम चैनल पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, सो that ये जो पीडीएफ आपको मिलेगा क्वेश्चंस का ये आपको अवेलेबल हो जाए। ठीक है, तो ये टेलीग्राम चैनल पर पीपीटी आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाएगी, वहाँ से आप ये डाउनलोड करके क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर सकते हो अपने आप। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें कहा है F one equal to four, F dash one equals to two, value of derivative of log f e की power x with respect to x at x equals to zero. Value of derivative, इसका अगर हम डेरिवेटिव करेंगे तो लॉग समथिंग का डेरिवेटिव वन अपॉन समथिंग होता है। एफ ई की पावर एक्स का एफ ई की पावर एफ डैश ई की पावर एक्स और ई की पावर एक्स का अगर हम फिर से करते हैं तो ये आएगा, है ना। इसका अगर हम फिर से करते हैं तो ये आएगा। अब इसने कहा है ये जो हमने डेरिवेटिव निकाला है वो x is equals to zero पर, x equals to zero अगर हम यहाँ पर रख देते हैं तो ये आ जाएगा, यानी एफ डैश वन अपॉन में F one, F dash one की वैल्यू टू है और एफ वन की वैल्यू फोर है। इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाय टू इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, सी ऑप्शन इसका आंसर। अगर आपको कोई भी डाउट है तो व्हाट्सएप पे आप पूछ सकते हो। ठीक है, इस क्वेश्चन को अगर हमने करना है, ठीक है, इस क्वेश्चन को अगर हम करना चाहते हैं तो ज़्यादातर यहाँ पर one plus x square, one plus x square लिखा है। एक तो लॉन्ग मेथड है, लॉन्ग मेथड से भी हम लोग इसको कर सकते हैं। एक बार हम इसमें शॉर्ट मेथड ऐसे ही ट्राई करके देखते हैं। जब भी आपको वन प्लस एक्स स्क्वायर मिलता है तो एक्स की जगह पे टेन थीटा रख के देख लो, क्योंकि one plus tan square theta हो जाता है हमारा सेक स्क्वायर थीटा, और अंडर रूट अगर हम इसका करते हैं तो हमें मिलेगा सेक थीटा। तो हमने यहाँ से इसकी वैल्यू निकालने की कोशिश की है, अगर एक्स हम टेन थीटा मान ले तो। ठीक है, ऊपर एक्स टेन थीटा है, नीचे सेक थीटा आया है। ठीक है, इसमें रखें तो वन बाय सेक थीटा आया है, है ना। सेक थीटा को क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा, और बाहर क्या है, कॉस इनवर्स। भाई इसको सेक थीटा लिखा है।
इसको यहाँ पे सेक थीटा आया, ये सेक थीटा तो ये कॉस थीटा हो गया, कॉस थीटा बाहर कॉस इनवर्स है, ठीक है, तो ये यहाँ से ये कैंसिल हो गया, सिर्फ हमारे पास थीटा बचा। हमने क्या माना था, x is equals to tan theta, तो थीटा आएगा यहाँ से टेन इनवर्स एक्स प्लस, इसको भी कर लेते हैं अभी ज़रा, ये आया था टेन थीटा की वैल्यू क्या आएगी, tan theta one upon tan theta होता है sine by cos, sec theta one by cos, तो यहाँ से हमारे पास कॉस से कॉस कैंसिल, तो साइन थीटा बचा, साइन थीटा बचा है तो साइन थीटा की जगह पे यहाँ से रखेंगे टेन इनवर्स एक्स, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि इसमें हमारे पास अब क्या आ गया है, ये तो आया है sine tan inverse x plus में टेन इनवर्स एक्स, ये वाई आ गया। अगर इसका हम डिफ्रेंशिएशन करें तो वाई डैश आएगा, साइन का differentiation one upon under root one minus, ये चीज़ यहाँ गड़बड़ कर जाएगी कि इसका होल स्क्वायर लिखना पड़ रहा है, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर गड़बड़ कर जाएगी, तो इसलिए क्वेश्चन इस तरीके से फिर नहीं हो पाएगा। ठीक, इस वाले पोर्शन में अगर देखा जाए इसमें तो यहाँ पर हेल्प हो गई है, ठीक है, यहाँ पे तो ये सही हो जाएगा, लेकिन इसमें प्रॉब्लम होगी क्योंकि एक्स को टेन थीटा रखते हैं, नीचे under root one plus tan square theta आएगा और one plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा का अंडर रूट करेंगे तो आएगा सेक थीटा, सेक थीटा को लिखेंगे वन बाय कॉस, टेन को भी लिखते हैं साइन बाय कॉस, कॉस से कॉस कैंसिल तो साइन, अच्छा हाँ वो तो क्या है, कितना बचा है साइन थीटा, ठीक है। देखो एक बार और देख लो इसको, अगर नहीं समझ में आया है, कुछ मिस्टेक हो गई थी जिस वजह से प्रॉब्लम हो गई थी, ठीक। देखो दोबारा से इस क्वेश्चन को, जब भी कभी यहाँ पर आपको वन प्लस एक्स स्क्वायर दिखे तो वन प्लस एक्स की जगह पे हमने टेन थीटा रखा तो टेन स्क्वायर हो गया। अब अंडर रूट भी है, one plus tan square sec square होता है, अंडर रूट भी है तो सेक थीटा आ गया, ठीक है। X upon under root one plus x square, x का मतलब टेन थीटा, इसका मतलब सेक थीटा, इसको सॉल्व करेंगे तो साइन थीटा बचेगा, क्या बचा साइन थीटा, ठीक है। तो यानी यहाँ पर आया है हमारा साइन थीटा, इससे कैंसिल हुआ सिर्फ थीटा बचा, प्लस इसमें अब one upon under root one plus tan square theta, इसका वैल्यू क्या है sec theta, one by sec theta, तो ये हो गया कॉस थीटा, इसका मतलब यहाँ पे आ गया हमारा कॉस थीटा, इससे कैंसिल हो गया, क्या बचा थीटा, तो ये theta, that means two theta, और थीटा क्या है हमारा टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। टेन इनवर्स इसका डिफ्रेंशिएशन, टेन इनवर्स एक्स का differentiation two upon one upon one plus x square, तो आंसर क्या होगा सी ऑप्शन, आंसर क्या हो जाएगा हमारा इसका सी ऑप्शन, इसका हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। सी ऑप्शन आंसर होगा, ए नहीं सी।
ठीक है, ये वाला क्वेश्चन देखो, y इक्वल टू टू की power x, y is equals to अगर टू की पावर x है तो y का डिफ्रेंशिएशन टू की d y by d x, two की पावर x का डिफ्रेंशिएशन होता है टू की power x log base e two, तो ऑप्शन नंबर सी आंसर। इस क्वेश्चन को करने के लिए अगर हम इसका डिफ्रेंशिएशन निकालें तो y का differentiation d y by d x या फिर y डैश, साइन का हो जाएगा कॉस, x की power x d y by d x, x की पावर x। अब ये वाला पोर्शन अलग से सॉल्व करते हैं। Z मान लिया x की पावर x, दोनों साइड में लॉग लेना पड़ेगा क्योंकि फंक्शन की पावर फंक्शन होता है तो हमेशा हमें लॉग अप्लाई करना पड़ता है। Log z is equals to log x की पावर x, तो ये आएगा log z is equals to x log x। ठीक है, लॉग की प्रॉपर्टी क्या बोलती है, ये x यहाँ पर आ जाता है, तो वही लॉग की प्रॉपर्टी हमने यहाँ लगा दी है। अब क्या होगा, इसका differentiation one by z d z by d x is equals to x log x का one by x plus log x, x का one, one plus log x, और ये जो वन बाय जेड है ये यहाँ आएगा ना इन टू में, यानी यहाँ आएगा, तो मैंने उसकी जगह पर डायरेक्ट ये लिख दिया। ठीक है, तो यानी इस वाले पोर्शन की जो वैल्यू है वो आई है हमारी x की power x one plus log x। तो किस में दिख रहा है इन टू में, one plus log x, cos x की पावर x और x की पावर x, तो बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में e की power x plus y is equals to x y दिया है, तो जब e की पावर x प्लस वाई दिया है, एक्स वाई दिया है दूसरी तरफ, तो इसको सॉल्व करने के लिए पहले लॉग लेना पड़ेगा। तो जैसे ही हम यहाँ पर लॉग लगाते हैं, यहाँ पर लॉग लगाते हैं, तो लॉग यहाँ बेस ई, ये दोनों चीज़ें अगर सेम हो जाती है तो आंसर क्या होता है, यही हो जाता है। आंसर होगा x plus y is equals to, इसको अगर हम देखते हैं log x plus log y, x का डिफ्रेंशिएशन वन, y का y डैश, log x का one by x, log y का one by y, y dash. ठीक है, y dash minus one by y, y dash is equals to one upon x minus one, तो ये आएगा y डैश कॉमन लिया, y minus one upon y is equals to one minus x upon x, one minus x upon x. ठीक है, तो यहाँ से y डैश कितना आएगा सॉल्व करने पर, ये y ऊपर चला जाएगा, वन माइनस एक्स, x नीचे है, y माइनस वन नीचे आ जाएगा। आंसर देखा जाए तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जा रहा है। जब भी फंक्शन की पावर फंक्शन होता है तो लॉग ही अप्लाई होता है।
बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा है root x plus root y is equals to root a. अगर इसका डिफ्रेंशिएशन करें, रूट एक्स का differentiation one by two root x plus root y का differentiation with respect to x one upon two root y और वाई डैश ए का जीरो, ठीक है। तो ये आएगा one by root x is equals to y dash one by root y, two इधर टू इधर माइनस इधर, ठीक है। यहाँ से हम देख सकते हैं कि टू तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा root y by root x minus का वाई डैश का वैल्यू, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन आंसर आ जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन में x की पावर y और y की पावर x दिया है इज इक्वल्स टू जीरो, ये चीज़ दिया है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि x की power y is equals to y की पावर x होगा, ठीक है, ये होगा। अब जब भी फंक्शन की पावर फंक्शन, यहाँ x की पावर y है, y की पावर x है, तो फंक्शन की पावर फंक्शन जब भी मिलता है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, लॉग अप्लाई कर देते हैं। हमेशा किसी भी क्वेश्चन में फंक्शन की पावर फंक्शन अगर मिलता है तो वहाँ पर लॉग अप्लाई करते हैं। तो ये आएगा y log x is equals to x log y, y as it is, log x का differentiation one by x plus log x as it is, y का differentiation y dash is equals to x log y, log y का differentiation one upon y, y dash plus log y as it is, x का वन। इसमें और इसमें से अगर हम दोनों को एक तरफ करके y डैश कॉमन ले लें तो बचता है हमारे पास log x minus x by y is equals to log y इधर है ये वाला, और ये हम इधर लेके चले जाते हैं। अब थोड़ा सा अगर हम इसको सॉल्व करें, y dash is equals to y log x, y dash into y log x minus x upon में y equal to x log y minus y x। तो यहाँ से y dash is equals to x log y minus y upon x, और x के साथ इंटू में आएगा y log x minus x into y, ये आंसर हो जाएगा। तो y अपॉन एक्स अगर देखा जाए तो कौन से ऑप्शन में है y by x, y by x यहाँ है लेकिन माइनस आ रहा है ना यहाँ पर, तो ये तो हो नहीं सकता, y by x इसमें है। अब क्या है यहाँ पर अगर देखा जाए x log y minus y है, y log x minus x, तो दोनों में से अगर माइनस कॉमन लेकर बाहर कर दिया जाएगा तो ये ऑप्शन फिट बैठ जाएगा, तो आंसर होगा इसका बी ऑप्शन। आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन। अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो इस व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हो, ठीक है। अभी अभी कुछ क्लासेस डिफ्रेंशिएशन की मैंने बेसिक कराई भी थी, प्लेलिस्ट बना हुआ है उसे आप देख सकते हो।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। इस क्वेश्चन में y is equals to इतना दिया है तो y डैश निकालना है। Y डैश निकालते हैं, log समथिंग का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन समथिंग, तो one upon x plus under root x square plus में ए स्क्वायर। उसके बाद इसका डिफ्रेंशिएशन करें, x का one plus one by root x square plus a square का डिफ्रेंशिएशन होगा two root x square plus a square, और x square plus a square का डिफ्रेंशिएशन होगा टू एक्स, टू से टू गया। ठीक है, अगर हम इसको ऊपर वाले पोर्शन को एलसीएम लेकर के अगर सॉल्व करते हैं तो ये आएगा under root x square plus a square plus x upon under root x square plus a square into में आ जाएगा नीचे जो वैल्यू है x plus under root x square plus में ए स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ से ये दोनों चीज़ कट जाएंगी तो आंसर बचेगा सी ऑप्शन। आंसर क्या आएगा, सी ऑप्शन। एट क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं, एट के एट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें दिया है जितने भी क्वेश्चन में ये टेन इनवर्स है ना, जितने भी क्वेश्चन इनवर्स वाले हैं उसमें ये चीज़ सॉल्व करनी पड़ती है तभी ये क्वेश्चन हो पाते हैं। अगर नॉर्मली इसको करेंगे तो बहुत लंबा पड़ जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आइडिया लगाना पड़ता है कि ये चीज़ को कैसे सॉल्व करके टेन में कन्वर्ट किया जाए और फिर टेन समथिंग कुछ भी आएगा, टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो जाए। तो जो भी इनवर्स वाले क्वेश्चन होते हैं उनमें कुछ यही हम लोगों को ट्राई करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसको अगर मैं कॉस एक्स से डिवाइड कर दूं तो one plus tan x upon इन दोनों को कॉस, इन दोनों को कॉस एक्स से divide one minus tan x. तो यहाँ पर अगर मैं टेन पाई बाई फोर लिख दूं तो कोई प्रॉब्लम है? यहाँ पर इसके साथ वन इंटू में है तो इस वन इंटू को अगर टेन पाई बाई फोर लिख दूं तो कोई दिक्कत है? नहीं है। अब इस चीज को मैं लिख सकती हूँ tan pi by four minus x plus x, और टेन इनवर्स पहले से बाहर था, ठीक है, इससे अब कैंसिल हो गया। तो अब ये क्वेश्चन छोटा सा हो गया। अगर इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कितना आएगा, पाई बाय फोर का जीरो, एक्स का वन, तो आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अदरवाइज ये क्वेश्चन बहुत लेंथी पड़ेगा। तो बी ऑप्शन इसका आंसर होगा, ए नहीं बी होगा, सॉरी सॉरी ए ही होगा, यहाँ पे माइनस दिखा नहीं, ए ऑप्शन आंसर होगा, ए में वन लिखा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन करना है तो सबसे पहले हमें यहाँ क्या मिला है, वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो मैंने कहा था जब भी हमें वन प्लस एक्स स्क्वायर मिले तो उसका क्या करोगे?
अगर इस वन प्लस एक्स स्क्वायर को साइन कॉस टेन किसी में चेंज करना चाहें, कोई ट्रिग्नोमेट्री इसमें यूज़ करना चाहें तो करके देख लेते हैं एक बार ट्राई करके, क्योंकि मैंने बोला था under root one plus x square दिख रहा है तो एक्स की जगह पे टेन पुट करके देख लो। तो ये आएगा under root one plus tan square under root sec square यानी सेक थीटा, ठीक है। तो ये value I sec theta plus tan theta upon में ये वैल्यू आई सेक थीटा माइनस ये एक्स माना था टेन थीटा, ठीक है। अब इसको अगर थोड़ा सा सॉल्व करूँ, साइन कॉस में ब्रेक करूँ तो one plus sine sec theta को ये लिखा, टेन थीटा को ये लिखा, अपॉन में सेक थीटा को ये लिखा, टेन थीटा को ये लिखा। तो इसको अगर सॉल्व करूँ तो ये तो one plus sine theta by one minus sine theta होगा, ठीक है। अभी अगर लॉग देखा जाए, क्योंकि यहाँ लॉग है साथ में, वो थोड़ा गड़बड़ कर सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ क्या दिया हुआ है, लॉग दिया हुआ है। अगर देखा जाए, देखते हैं करके जो दिमाग में आ रहा है पहले वो करके देखते हैं, ठीक है। One plus sine theta, one को लिख सकती हूँ sine square theta by two plus cos square theta by two plus two sine theta by two into cos theta by two. इसको ये लिखा, वन को ये लिखा, ठीक है। ऐसे नीचे sine square theta by two plus cos square theta by two minus two sine theta by two cos theta by two. यहाँ से बोल सकते हैं कि sine theta by two plus cos theta by two का होल स्क्वायर है और नीचे माइनस का होल स्क्वायर, जिससे कोई फ़ायदा होने वाला हमें नहीं है। तो इस क्वेश्चन को अगर इस तरीके से करें, इसको इसको होल स्क्वायर अगर बना के लिखें, उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि ऊपर नीचे कुछ भी वैल्यू नहीं कटेगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री, क्योंकि यहाँ पर कोई ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं है, गलत इसलिए करके दिखाया ताकि पता चले कि क्या चीज़ हमें नहीं करनी है। यहाँ पे कोई ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं है तो इसमें भी ट्रिग्नोमेट्री लगा करके हमें कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर y is equals to log लगा देते हैं इसमें, तो ये आएगा लॉग, क्योंकि यहाँ पे लॉग लिखा हुआ था तो सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए था लॉग की ही प्रॉपर्टी अप्लाई करें। तो ये आएगा log one plus x square plus x minus log under root one plus x square minus में x।
D y by d x आएगा क्या, one upon under root one plus x square plus x, ठीक है। और फिर इसका दोबारा से करेंगे तो one upon two root one plus x square into में टू एक्स और एक्स का वन, ऐसे ही minus one upon under root one plus x square minus x, फिर one by two root one plus x square और टू एक्स इंटू में माइनस वन, ठीक है। अब इससे यहाँ से टू से टू कट गया तो x plus root one plus x square upon नीचे x plus under root one plus x square ही है, वही इसको एलसीएम लेके सॉल्व किया। और ये जो नीचे under root one plus x square बचा ये कहाँ आएगा, यहाँ आ जाएगा इंटू में माइनस, इससे कैंसिल हो गया, वन अपॉन ये बचा, टू से two cancel, x upon under root one plus x square minus under root one plus x square, LCM ले लिया ऊपर वाले का, एलसीएम लेके और नीचे क्या आएगा, under root one plus x square minus x, ठीक है। इससे ये कट जाएगा, बस माइनस ऊपर से कॉमन ले लो, माइनस कॉमन लोगे तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस, तो यहाँ प्लस आ जाएगा, माइनस ऊपर से कॉमन लेके ये कट गया, ठीक है। तो ये क्या बचा, one upon under root one plus x square plus one upon under root one plus x square, यानी two upon under root one plus x square हमारे पास यहाँ पे बच गया है। ए ऑप्शन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये दे रखा है, सबसे पहले हम इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, लॉग अप्लाई कर देते हैं। भाई फंक्शन की पावर वन बाय टू है यहाँ पर, तो लॉग अप्लाई कर देंगे। लॉग जैसे ही अप्लाई करेंगे, log y is equals to, जो पावर ये वन बाय रूट टू है वो बाहर आ जाएगी, log sec x minus one upon sec x plus one ये आएगा, ठीक है। अब log y is equals to one by two log sec x minus one plus log sec x plus one लिख सकते हैं। One by y, y dash आएगा differentiation, one by two log इसका differentiation one upon sec x minus one, sec x का differentiation sec x into tan x minus one का जीरो प्लस इसका differentiation sec x plus one, sec x का sec x into tan x, ठीक है। One by two.
ये sec x into tan x common आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ अगर कॉमन आ गई तो यहाँ वन बचेगा, यहाँ वन बचेगा। आप सॉल्व करेंगे तो एलसीएम लेकर के sec x plus one plus sec x minus one upon में आएगा sec square x minus one. Sec square x minus one होता है टेन स्क्वायर एक्स, ठीक है। और ये प्लस वन, ये plus one minus one cancel हुआ तो यहाँ बचा टू सेक एक्स, ठीक है, टू सेक एक्स। अब इस, ये सेक एक्स को मैंने यहीं लिख दिया सेक स्क्वायर, इस सेक स्क्वायर को लिख देती हूँ one by cos square x, इस टेन एक्स को लिख देते हैं sine x by cos x, इस टेन स्क्वायर को लिख देते हैं sine square x by cos square x. इससे ये कैंसिल हो गया, तो ये कैंसिल हो गया, ये गायब, ठीक है। इस साइन से एक साइन चला गया, ठीक है, तो ये टू से टू भी चला गया, वन बाय साइन कॉस बचा है। क्या बचा सिर्फ हमारे पास, one by sine cos, one by sine x into cos x बचा है यहाँ पर। यहाँ वाई डैश है और वन अपॉन वाई है, जो वन अपॉन वाई है वो मैंने यहाँ लिख दिया sec x minus one sec x plus one, ये इसका आंसर आ रहा है, लेकिन ये ऑप्शन में कहीं भी लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। अभी हम इतने वाले पोर्शन को फिर से सॉल्व करते हैं, इस पोर्शन को जरा सॉल्व करते हैं। Under root one by cos x minus one, one by cos x plus one, ऐसा करने पे one minus cos x upon one plus cos x आ जाएगा सॉल्व करने पर अंडर रूट में। वन माइनस कॉस एक्स को लिख सकते हैं two sine square x by two, one plus cos x को लिख सकते हैं two cos square x by two. Two से टू कैंसिल, अंडर रूट करेंगे तो ये आएगा टेन एक्स बाय टू, ठीक है। तो यानी इस पूरी वैल्यू को लिखी जा सकती है tan x by two, tan x by two, या फिर इसको लिख सकते हैं sine x by two cos x by two, ये लिखा जा सकता है, ठीक है। अब ये कॉस एक्स भी यहाँ से जाना चाहिए, ठीक है। तो ये जो साइन एक्स लिखा है इसको मैं लिख सकती हूँ two sine x by two into cos x by two, इससे ये कैंसिल हो गया तो one by two cos square x by two बचा, one by two sec square x by two answer हो जाएगा। ये कॉस एक्स नहीं आना चाहिए था, ये कॉस एक्स नहीं आना चाहिए था बस, ठीक है। देखो अब इसमें फिर से देख लेते हैं कहाँ मिस्टेक हुई है।
इसको इतना लंबा करने की ज़रूरत है ही नहीं। देखो इस क्वेश्चन को करते करते मुझे एक चीज़ पता चली है कि इस क्वेश्चन को इतना लंबा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं थी। इस क्वेश्चन में बस एक छोटा सा पार्ट करना था, क्या जो हम अभी करके पता करके पता चलते हैं सब क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन को हमने कितना लेंदी बना दिया, मैंने लॉग लगा करके पता नहीं क्या क्या कर दिया। उससे बेटर था कि ये जो पोर्शन था उसको मैं इसी तरीके से सॉल्व कर लेती, तो y आ जाता मेरे पास टेन एक्स बाई टू, तो d y by d x कितना आएगा, टेन का differentiation sec square x by two और एक्स बाई टू का वन बाई टू, आंसर हो गया बी ऑप्शन। तो सिर्फ इतना सा सॉल्यूशन था। तो पावर देखते ही लॉग वगैरह दिमाग में आने की वजह से क्वेश्चन कितना लेंदी हो गया, ठीक है, और क्वेश्चन कितना छोटा सा होना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन इनवर्स वाला, ए, देखो ये वाला पैटर्न देखो, अभी एक क्वेश्चन किया था जिसमें ए और बी नहीं दिए हुए थे, ए और बी नहीं दिए हुए थे, ये क्वेश्चन हमने अभी ये ये और वो क्वेश्चन सेम है, बस ये प्लस माइनस का डिफरेंस है, प्लस माइनस चेंज हो रखे हैं और ए और बी उस क्वेश्चन में है, इसमें नहीं है। तो दोनों में काम क्या करना है क्वेश्चन में, ये जो चीज़ होती है इसको वन बनाना होता है। इसको अगर वन बनाना चाहते हो तो a cos x minus b sine x, इसको बी कॉस एक्स से डिवाइड करो अपॉन में b cos x plus a sine x को भी बी कॉस एक्स से डिवाइड करो। डिवाइड करने के बाद क्या मिलेगा, ये मिलेगा हमें ए अपॉन बी, ये मिलेगा हमें माइनस टेन एक्स अपॉन, ये मिलेगा वन प्लस ये मिलेगा a tan x by b, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि ये जो ए बाय बी है उसको हम ज़रा टेन थीटा मान लेते हैं। ए बाय बी की जगह पे यहाँ पे रखा हमने टेन थीटा, यहाँ पे भी ए अपॉन बी की जगह रखा टेन थीटा। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला बन गया है टेन थीटा माइनस एक्स का, टेन थीटा माइनस एक्स का, और बाहर क्या बना है टेन इनवर्स, इससे कैंसिल हुआ, ठीक है। तो क्या बचा हमारे पास थीटा माइनस एक्स, थीटा की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी tan inverse a by b minus x. अब डिफ्रेंशिएशन करेंगे अगर इसका, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो, एक माइनस एक्स का माइनस वन, तो आंसर आएगा डी ऑप्शन। तो ये एक पैटर्न है, देखना कैसे करना है इसको, ठीक है। ये भी सेम, अगर बाहर टेन इनवर्स लिखा है तो हमेशा अंदर जो चीज़ बनानी है वो एक ही चीज़ बनानी है, क्या कि जैसे अभी हमने पिछले वाला क्वेश्चन किया, ठीक है, तो यहाँ पर ए अपॉन बी था, यहाँ ए अपॉन बी था, उस ए अपॉन बी को ही मैंने टेन थीटा एज्यूम किया। तो यहाँ पर भी क्या है, ये जो रूट ए है उसको मैं मान लेती हूँ टेन थीटा, जो रूट एक्स है उसको मैं मान लेती हूँ टेन फाई, तो ये आएगा tan theta minus tan phi upon one minus ये रूट ए एक्स, जो रूट ए एक्स नीचे लिखा है इसको tan theta into Tan phi. अब ये फॉर्मूला बन गया है टेन थीटा माइनस फाई और बाहर टेन इनवर्स, तो बाहर टेन इनवर्स, इससे cancel, theta minus phi, theta की वैल्यू कितना है tan inverse root A minus phi की वैल्यू कितनी है यहाँ से टेन इनवर्स रूट एक्स। तो इसका तो डिफ्रेंशिएशन जीरो और वाई का वैल्यू ये आ गया है, इसका differentiation minus one upon one plus जो भी एंगल दिया होता है उसका स्क्वायर, रूट एक्स का differentiation one upon two root x, ये आएगा। नेगेटिव वाला कौन सा है, सॉरी यहाँ प्लस आएगा, प्लस क्योंकि यहाँ प्लस है ना तो बीच में प्लस आना था, plus one upon two root x, D option answer होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा है cos inverse x square minus one upon x square plus one, cos inverse minus theta, cos inverse theta दोनों सेम ही होते हैं, पहले ये चीज़ पता होनी चाहिए। अगर मैं इसमें से माइनस कॉमन ले लूँ तो one minus x square upon one plus x square आएगा और कॉस इनवर्स बाहर है तो ये माइनस अगर गायब भी कर दो तो कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होती है। तो यानी इसको मैं लिख सकती हूँ cos inverse one minus x square upon one plus x square. इसमें से अगर माइनस कॉमन लेकर के यहाँ लिख दोगे तो ये माइनस गायब हो जाता है क्योंकि cos inverse minus theta is equals to cos inverse theta होता है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, जब भी वन माइनस वन प्लस दिखता है यहाँ चाहे कुछ भी हो, इन दोनों वैल्यू को कॉस टू थीटा मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं इन दोनों वैल्यूज़ को, चाहे तो कॉस टू थीटा मान लो या फिर इसको अगर हम टेन स्क्वायर थीटा मान ले तो हमें इजी पड़ जा पड़ जाता है। ठीक है, क्या मान ले इसको, टेन स्क्वायर। तो ये जो हमारा ये पूरा वैल्यू है इसको टेन स्क्वायर मानेंगे, मतलब एक्स को टेन मान लेना है। तो ये आएगा cos inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta. ठीक है, अब ये एक फॉर्मूला होता है one minus tan square upon one plus tan square होता है कॉस टू थीटा। ये कैंसिल, टू थीटा बचा, टू थीटा का मतलब क्या है यहाँ पर, यहाँ से निकालो टेन इनवर्स एक्स, और टेन इनवर्स एक्स का differentiation one upon one plus x square into में टू, तो ये आ जाएगा ए ऑप्शन आंसर। क्या आएगा आंसर, ए ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसमें क्या है, ये जो चीज़ दी है इसको सॉल्व करते हैं पहले। सेक एक्स को लिखते हैं one by cos x, tan x को लिखते हैं साइन बाय कॉस एक्स, तो डिनोमिनेटर सेम है तो इसको लिख सकते हैं one plus sine by cos x. One को लिखा जा सकता है cos x, cos square x by two plus sine square x by two, और साइन एक्स को लिखा जा सकता है two sine x by two cos x by two. Cos x को लिख सकते हैं cos square x by two minus sine square x by two. ठीक है, अब ये बना है whole square cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर। नीचे क्या है, cos x by two plus sine x by two into cos x by two minus sine x by two. इससे एक ये कैंसिल हुआ, तो ऐसा करने पर हमारे पास क्या बचा है, ये बचा है cos x by two plus sine x by two, नीचे बचेगा cos x by two minus sine x by two. अब इसको अगर हम कॉस एक्स बाय टू से डिवाइड करें तो ये वन बनेगा, ये टेन बन जाएगा, ये वन बनेगा, ये टेन बन जाएगा। ठीक है, इस वन को टेन पाई बाय फोर लिख सकते हैं, यहाँ पे भी वन के लिए tan pi by four use कर सकते हैं। अब ये फिर से फॉर्मूला बन गया है tan pi by four plus x by two का, और बाहर ये टेन इनवर्स चल रहा था, उससे ये टेन कैंसिल हो गया, इसका डिफ्रेंशिएशन वन बाय टू, तो आंसर ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितनों में भी स्टार्टिंग में टेन इनवर्स लिखा है सब में यही प्रोसीजर फॉलो करना है। इसमें कॉट इनवर्स है, तो यहाँ पर हमें पहले पता होना चाहिए कि कॉट इनवर्स एक्स को tan inverse one upon x लिख सकते हैं, तो यानी इस चीज़ को हम tan inverse one plus x upon one minus x लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं। ठीक है, one plus x upon one minus x लिख सकते हैं। अब जब भी one plus x one minus x है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तो बाहर इस क्वेश्चन में तो कॉस इनवर्स था, ठीक है, इस वजह से हमने इसको टेन स्क्वायर माना, क्योंकि one minus tan square one plus tan square cos two theta का फॉर्मूला होता है, तो कॉस से कॉस कैंसिल हो गया। इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कॉट इनवर्स टेन इनवर्स है बाहर, तो इस एक्स की जगह पे हम टेन थीटा रख देते हैं। तो टेन इनवर्स बाहर है, one plus tan theta upon one minus tan theta. इस वन को टेन पाई बाय फोर लिख सकते हैं, इस वन को भी टेन पाई बाय फोर लिख सकते हैं। तो ये बन जाएगा हमारा tan inverse tan pi by four plus theta. इससे cancel pi by four plus theta आएगा और थीटा की जगह पे क्या लिखेंगे, क्योंकि हमने x को टेन थीटा माना है तो थीटा की जगह पे टेन इनवर्स एक्स, इसका differentiation zero, tan inverse x का क्या होता है one upon one plus x square, मतलब बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा। यह है पैरामेट्रिक इक्वेशन, x भी t की टर्म्स में लिखा है, y भी t की टर्म्स में लिखा है, तो इसमें अगर हमें dy by D x निकालना है तो y वाले फंक्शन को भी t के रिस्पेक्ट में, x वाले फंक्शन को भी t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। इसको t के रिस्पेक्ट में करेंगे टू ए आएगा, इसको t के रिस्पेक्ट में करेंगे a t स्क्वायर का टू टी, तो टू ए कैंसिल हुआ, वन अपॉन टी आंसर आ जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के सेशन में जितने भी ट्वेंटी फाइव कर रहे हैं हम लोग। अब ये भी क्या है, parametric equation in the form of t, ये भी टी थीटा में लिखा है, ये भी थीटा में लिखा है, टी नहीं थीटा में लिखा है ये, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर d y by d x निकालना चाहते हैं तो y वाले फंक्शन को हमें थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, x वाले फंक्शन को भी हमें थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो b साइन स्क्वायर का differentiation two sine theta into cos theta है ना, इसका differentiation a two cos square का two cos theta, cos theta का माइनस साइन थीटा, तो इससे ये पूरा cancel, minus b upon a answer आ रहा है, तो सी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। इसमें भी क्या है, एक्स और वाई दोनों थीटा की फॉर्म में दिए हुए हैं, अगर थीटा की फॉर्म में दिए हुए हैं तो हम यहाँ पर d y by d x निकालते हैं, ठीक है। इसको थीटा के रिस्पेक्ट में अगर डिफ्रेंशिएशन करें तो कॉस थीटा साइन का minus theta as it is, cos theta का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन थीटा, ठीक है, minus cos theta as it is theta का वन अपॉन में इसका थीटा के रिस्पेक्ट में अगर हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो a as it is cos theta का minus sine theta plus theta as it is sine theta का cos theta plus sine theta as it is theta का वन। प्रोडक्ट रूल लगाएंगे ना डिफ्रेंशिएशन के लिए। अब ए से ए कैंसिल हुआ, ऊपर आया है cos theta plus theta sine theta, ये तो कैंसिल हो गया तो सिर्फ हमारा इतना बचा, अपॉन में ये भी कैंसिल हो गया तो सिर्फ इतना बचा, that means tan theta. Answer आएगा B option answer, B option answer.
नेक्स्ट, इस क्वेश्चन को करने के लिए जो ये under root one plus x one minus x, ये चीज़ हमें पहले सॉल्व करनी पड़ेगी। तो क्या होता क्या है, जब भी कभी one plus x one minus x ऐसा कुछ भी दिखता है तो ज़्यादातर इसको कॉस टू थीटा मान लिया जाता है। क्यों? क्योंकि under root one plus cos two theta, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखो one plus cos two theta होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा, यानी under root two cos theta, ठीक। तो ये वाली जो वैल्यू आई है under root two cos theta plus, अब under root one minus x को अगर निकालते हैं तो one minus cos two theta, one minus cos two theta होता है हमारा टू साइन स्क्वायर थीटा, तो ये आएगा प्लस ये वाली वैल्यू क्या आएगी under root two sine theta upon में क्या है टू। अब ये जो टू है भाई, यहाँ पे अंडर रूट टू, यहाँ पे अंडर रूट टू, अपॉन में टू है, तो अंडर रूट टू ये कॉमन ले लिया, ये कॉमन लिया तो इतना बचा अंदर, इस अंडर रूट टू से ये पे अंडर रूट चला जाएगा, ठीक है। अब ये जो वन बाय रूट टू है इसको मैंने यहाँ लिखा और यहाँ लिखा अलग अलग करके, ठीक। अब मुझे क्योंकि बाहर साइन इनवर्स लिखा हुआ है, बाहर क्या है साइन इनवर्स, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर ये जो बनाना है ये पूरा साइन में बनाना है ताकि साइन से साइन इनवर्स कैंसिल हो जाए। तो मैंने क्या किया, ये जो वन बाय रूट टू था उसको मैंने लिख लिया साइन पाई बाय फोर और ये वाले वन बाय रूट टू को कॉस पाई बाय फोर। ऐसा करने पर अगर ध्यान से देखा जाए तो ये फॉर्मूला बन जाएगा हमारा sine pi by four plus theta का और बाहर साइन इनवर्स, इससे ये कैंसिल हो गया। तो अब क्या है pi by four plus theta, और थीटा की वैल्यू क्या है, इसको हमने x माना था, तो यहाँ से अगर हम थीटा निकालेंगे तो pi by four plus theta आएगा cos inverse x by two. इसका differentiation zero, cos inverse x का डिफरेंशिएशन करना है तो one by two as it is, cos inverse का one upon under root one minus x square. B option नहीं होगा आंसर, ए ऑप्शन आंसर होगा इसका। क्या होगा आंसर हमारा, ए ऑप्शन, ठीक है, ए ऑप्शन आंसर हो जाएगा इसका हमारा, ए होगा बी नहीं, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन, इसमें भी क्या है, ट्रिग्नोमेट्री पहले हमें सॉल्व करनी पड़ेगी। Cos x upon one plus sine x जो दिया है वो हमें सॉल्व करना पड़ेगा, ये चीज़।
ठीक है, कॉस एक्स को लिख सकते हैं cos square x by two minus sine square x by two upon इसमें वन को लिख सकते हैं cos square x by two plus sine square x by two plus sine x को लिख सकते हैं sine x by two cos x by two. ठीक है, तो ये जो नीचे वाला पोर्शन बनेगा ये बन जाएगा हमारा cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये इसको क्या लिख सकते हैं ऊपर a square minus b square कर करके यहाँ फॉर्मूला लगाएं तो ये प्लस और इसके साथ में cos x by two minus sine x by two, इससे एक पावर कैंसिल। ठीक है, तो ये चीज़ हमारी कैंसिल हो गई, कैंसिल हो गई तो क्या बचा, इसके अपॉन में बचा है cos x by two plus sine x by two. ठीक है, अब क्या होगा, कॉस एक्स बाय टू से डिवाइड करो ऊपर नीचे तो आएगा one minus tan x by two, one plus tan x by two. इसको टेन पाई बाय फोर लिख लो, यहाँ भी टेन पाई बाय फोर लिखो तो ये बन जाता है tan pi by four minus x by two का फॉर्मूला। बाहर टेन इनवर्स है, इससे ये कैंसिल हुआ, जैसे ही ये कैंसिल हुआ तो ये इसका differentiation minus one by two answer हो जाएगा माइनस वन बाय टू। हम्म, आंसर होगा इसका माइनस वन बाय टू। इस वाले क्वेश्चन में इसको tan inverse x plus tan inverse y का जो फॉर्मूला होता है वो हम लगा देते हैं तो आएगा, ठीक है, वो फॉर्मूला अगर हम लगाते तो आएगा tan inverse x plus y upon one minus x into y. तो ये आ जाता है x plus one by x upon one minus one, तो नीचे तो ज़ीरो आ गया, इधर टेन इनवर्स, तो टेन इनवर्स इनफाइनाइट जिसकी वैल्यू पाई बाय टू होती है, पाई बाय टू होती है तो पाई बाय टू का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, डिफ्रेंशिएशन निकालना है ना तो ज़ीरो होगा, आंसर ज़ीरो आएगा। ये भी क्वेश्चन कुछ इसी तरीके से कि three minus two x upon one plus three into two x लिख सकते हैं। ठीक है, तो जो थ्री है उसको मैंने टेन थीटा मान लिया और जो टू एक्स है उसको मैंने टेन फाइव मान लिया, तो ये आएगा tan theta minus Tan phi upon one plus tan theta into tan phi. तो ये हो जाएगा टेन थीटा माइनस फाइव, बाहर टेन इनवर्स है उससे ये चला गया, थीटा की वैल्यू यहाँ से निकालो tan inverse three minus phi की वैल्यू यहाँ से निकालो टेन इनवर्स फाइव की value tan inverse two x, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो, इसका डिफ्रेंशिएशन करना है, कितना आएगा minus one upon one plus जो भी एंगल है उसका स्क्वायर यानी टू एक्स का स्क्वायर और टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स, तो टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन टू, तो आंसर आएगा minus two by one plus x square, C option answer होगा। इस वाले क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो tan inverse under root one plus x square minus x दिया हुआ है, तो एक्स की जगह पे अगर हम टेन थीटा पुट कर दें तो ये चीज़ क्या होगी, under root one plus tan square theta यानी under root sec square theta यानी सेक थीटा, ठीक है। तो ये आएगा sec theta minus tan theta, x के है टेन थीटा, इसको बाद में रख लेंगे, ठीक। One minus sine theta by cos theta इसको हम लिख सकते हैं, इस वन को लिख सकते हैं हम कॉस थीटा बाय टू का स्क्वायर प्लस, इस वन को लिख सकते हैं cos square theta by two plus sine square theta by two minus sine theta को, इस साइन थीटा को लिख सकते हैं हम two sine theta by two cos theta by two. नीचे क्या है, कॉस थीटा को लिख सकते हैं cos square theta by two minus, ठीक है। अब ये वाला जो है इसको लिख सकते हैं cos theta by two minus sine theta by two का होल स्क्वायर अपॉन नीचे आएगा cos theta by two minus sine theta by two, ठीक है, स्क्वायर, ठीक। तो इससे क्या होगा, ये माइनस वाला तो कैंसिल हो जाएगा, तो नीचे क्या बचेगा, प्लस वाला बचेगा, ऊपर भी क्या बचेगा, एक प्लस वाला। तो जब हम इसमें यहाँ पर अब कॉस थीटा बाय टू से अगर डिवाइड करते हैं, इससे अगर डिवाइड करते हैं ऊपर भी और नीचे भी, तो one minus tan theta by two upon one plus tan theta by two ये आ गया। इसको हम क्या लिख सकते हैं, tan pi by four minus theta by two, ठीक है। और बाहर टेन इनवर्स था उससे ये कैंसिल हुआ, ठीक। तो यहाँ पे बचा है हमारे पास क्या, ये चीज़, पाई बाय फोर का differentiation zero, theta theta by two क्या बचा है हमारे पास, pi by four minus theta by two बचा है। तो pi by four minus theta by two, यहाँ से अगर हम थीटा की वैल्यू निकालें तो tan inverse x by two, इसका differentiation zero, tan inverse x का one plus x square, two से इन टू, आंसर ये आएगा।
ठीक है, लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज इसका, इसमें क्या दिया है, ये दिया है। तो d y by d x अगर हम यहाँ से निकालते हैं कितना आएगा, x ई की पावर वाई का डिफ्रेंशिएशन ई की पावर वाई प्लस ई की power y as it is x का वन, ई की पावर देखो x as it is e की पावर वाई का डिफ्रेंशिएशन ई की पावर वाई और वाई का वाई डैश और फिर एक्स का वन ई की power y as it is. ठीक है, इसको भी लिखा हमने क्या, वाई डैश। तो इसमें से यहाँ से वाई डैश कॉमन लिया, वन माइनस एक्स ई की power y is equals to e की power y, y dash into one minus x e की पावर वाई की वैल्यू क्वेश्चन में वाई दी है, इक्वल टू ई की पावर वाई की वैल्यू यहाँ से निकालो y by x, y dash is equals to y upon x into में वन माइनस वाई, तो वाई अपॉन एक्स इंटू में one minus y B option में है, तो आंसर इसका बी ऑप्शन हमारा हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो व्हाट्सएप नंबर पे आप डिटेल्स जान सकते हो। इस लेक्चर में हमने 25 क्वेश्चंस जो कि इम्पोर्टेंट थे किसी भी टीजीटी पीजीटी एग्जाम के लिए वो हम कर चुके हैं। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट 25 क्वेश्चन करेंगे। टोटल 50 क्वेश्चन की पीडीएफ आप पीपीटी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर लेना। ठीक है, या फिर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए ये सर्च भी कर सकते हो। ठीक है, ये सर्च करोगे टेलीग्राम पर तो भी आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। ठीक है, या चैनल का नाम सर्च करोगे तब भी आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। और ये इंस्टाग्राम हैंडल है, यहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please do like, share and subscribe this channel.